हेलो एवरीवन, अभी हम देख रहे हैं unit number three basic statistic और उसके अंदर एक टॉपिक है measure of dispersion. Okay, so measure of dispersion, dispersion means scattering, spreading, data का जो वेरिएशन है, याद रखना डिस्पर्सन मीन वेरिएशन, जो डेटा जो डिस्ट्रीब्यूट होते हैं ये, तो उसका जो वेरिएशन है ना वो बताता है। ओके, तो डिस्पर्सन मेज़र करने की बेसिक चार मेथड है मेन, वो है कि range, quartile deviation, mean deviation. So ये तीनों मेथड हमने ऑलरेडी देखी है सभी group as well as ungroup data के लिए, राइट। सो प्रीवियस वीडियो से हमने स्टार्ट किया था, लास्ट जो है मेथड इंपॉर्टेंट वो है स्टैंडर्ड डेविएशन, उसको बोलते हैं root mean square deviation also. Okay, root mean square deviation, और इसको डिनोटेट करते हैं सिग्मा से। ओके, और ये जो स्टैंडर्ड डेविएशन है उसका स्क्वायर करेंगे तो उसको क्या बोलेंगे, वेरिएंस, वो भी हमने ऑलरेडी देखा था। ओके, सो वेरिएंस ऐसा बोले तो स्टैंडर्ड डेविएशन का क्या कर देना है हमें, स्क्वायर। अब हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था, ये फॉर्मूला देखी थी, उसके बेस पे से ये, और तीसरी जो है शॉर्टकट मेथड। सो वो डिपेंड करता है कि जो डेटा है वो कौन से टाइप का दिया हुआ है, मीन्स, स्मॉल वैल्यू में है या वेरी लार्ज वैल्यू में है। ओके, लार्ज वैल्यू में है तो हमें कौन से मेथड यूज़ करनी है, शॉर्टकट मेथड। ओके, तो उसमें भी स्टेप शॉर्टकट मेथड भी है, रेडी। सो ये हमने ये इक्वेशन एंड शॉर्टकट मेथड दोनों फॉर्मूला के बेस पे ये जो अनग्रुप डेटा रहते हैं उसके एग्जाम्पल हमने देखे थे। सो आपको जो अच्छा लगे फॉर्मूला वो आप करो, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। हाँ, ऐसा आपको दे दिया जाए कि भाई ये मेथड से करो तो आपको करना है, नहीं दे तो आप कोई भी मेथड से उसको, मतलब कोई, कोई भी फॉर्मूला से आप फाइंड कर सकते हो जो चीज़ करनी है वो, राइट। हाँ, ऐसा हो सकता है कि भाई थोड़ा बहुत लेंथी हो, ऐसा वैसा हो सकता है, थोड़ा टाइम मैनेजमेंट आपको करना पड़ेगा, बाकी कोई प्रॉब्लम है नहीं। <clears throat> सो, आज हम देखेंगे ग्रुप डेटा के बारे में। सो, कल हमने अनग्रुप डेटा के बारे में ये दो एग्जांपल देखे थे, आज हम यहाँ पे देखेंगे ये ग्रुप डेटा। अब उसमें भी दो टाइप है ग्रुप में, एक तो सिंपल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा है लिखा, उसका मतलब क्या हुआ कि एक डिस्क्रीट टाइप का, ये इस टाइप का डिस्क्रीट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। सो यहाँ पे हमें ये एक्स आई दिया होता है डायरेक्टली और एफ आई दिया होता है। तो हम क्या करते थे, यहाँ पे डिफरेंस क्या आएगा, हम ये फॉर्मूला यूज़ करते थे ना किस के लिए, अनग्रुप डेटा हो, इसमें और इसमें देखो चेंजेस क्या है, यहाँ पे स्मॉल एन है, यहाँ पे capital N. So capital N का मतलब क्या है, जो भी ये फ्रीक्वेंसी दी हो ना सभी का समेशन, वो आपका स्मॉल कैपिटल एन हो गया, राइट। सो एक आ गया। दूसरा, यहाँ पे ये फ्रीक्वेंसी आती है, अनग्रुप डेटा में फ्रीक्वेंसी नहीं आती, यहाँ पे एक फ्रीक्वेंसी को क्या कर देना है आपको मल्टीप्लाई, बस यही है। ओके, सो हम ये फॉर्मूला यूज़ करके पहले एक एग्जांपल आपको दिखाएंगे, ओके, बाद में हम आगे देखेंगे। चलो, तो अब हम क्या करेंगे, ये जो भी डेटा दिया है ये बुक में है ना, ये इस तरह से हॉरिजॉन्टल देते हैं, आप है ना ज़्यादातर वर्टिकल लिखा करो तो कैलकुलेशन में प्रॉब्लम नहीं आएगी, ओके, एरर नहीं आएगी। तो ये एक्स आई को लिख दो, जो है वो एफ आई को लिख दो। अब देखो एक बात याद रखना, एग्जाम में ये ड्रॉ करना, क्वेश्चन जो है ना ये ड्रॉ करना जरूरी नहीं है, आप डायरेक्ट आंसर स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि ये आप ड्रॉ करने जाओगे तो दो तीन मिनट ऐसे ही बिगड़ जाएगी आपकी। स्केल से स्केल यूज़ करोगे तो पाँच मिनट वेस्ट हो जाएगी, राइट। सो एक क्वेश्चन लिखने की ज़रूरत है नहीं। अब हमें चाहिए, एक तो पहले क्या चाहिए, फॉर्मूला में है एक्स बार, तो एक्स बार चाहिए। एक्स बार का फॉर्मूला क्या आएगा, ये आएगा। एक्स बार मीन्स क्या है, मीन, एरिथमेटिक मीन हम जो फाइंड करते थे ना वो है, राइट। तो उसका इक्वेशन क्या आता है, summation F I X I, यहाँ पे frequency divide by capital N. तो यहाँ पे यही लिखा है, लेकिन कैपिटल एन को यहाँ पे वन बाय एन लिखा है, सेम ही है, राइट। सो देखो यहाँ पे कैसे फाइंड आउट करेंगे, ये कैपिटल एन मतलब ये फ्रीक्वेंसी का टोटल, तो टोटल कितना है देखो, seven plus four eleven seventeen twenty five है। तो ये तो पता चल गया कि ये जो एन है वो कितना है, ट्वेंटी फाइव। अब हमें ये क्या करना है, एफ एन एक्स का मल्टीप्लिकेशन और सभी का एडिशन। तो कैसे करेंगे, ये five into seven thirty five plus ten into four forty plus fifteen into six, सभी का एडिशन करेंगे मल्टीप्लाई करके, एफ एन एक्स को मल्टीप्लाई करके, तो जो भी आंसर आएगा ये उसको ट्वेंटी फाइव से क्या कर दो, डिवाइड कर दो, तो हमें क्या मिल जाएगा, एक्स बार मीन्स मीन मिल जाएगा, फोर्टीन आता है यहाँ पे, राइट। चलो ये हो गया। अब क्या करेंगे, हमें एक्चुअली एफ आई और बीच में समेशन किसका चाहिए, X I minus X bar whole square का चाहिए, ओके, उसका समेशन चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास एक्स बार आ गया, हम पहले क्या फाइंड करेंगे, X I minus X bar. तो देखो X I minus X bar यहाँ पे है, एक्स आई मतलब हमारा फाइव, एक्स बार का मतलब फोर्टीन, तो फाइव माइनस फोर्टीन क्या होगा, minus nineteen. Then next ten minus fourteen minus four, fifteen minus fourteen one. So ऐसे करके सभी फाइंड कर देना है X I minus X bar को, ओके।
अब क्या होगा, हमें चाहिए क्या, उसका स्क्वायर चाहिए, ये तो हमने फाइंड कर लिया, अब उसका स्क्वायर चाहिए, तो जो आंसर आया उसका स्क्वायर करो। तो यहाँ पे ये लिखा है, तो देखो माइनस नाइन का स्क्वायर सभी प्लस में आ जाएगा, एटी वन माइनस फोर का square sixteen, one square one square कर दिया। अब हमें क्या चाहिए, ये फ्रीक्वेंसी के साथ ये जो भी है ना उसका एफ के साथ मल्टीप्लिकेशन, तो बस ये 81 तो है ये, उसको ये एफ के साथ मल्टीप्लाई करो 81 को, 4 को 16 के साथ, 6 को 1 के साथ, three thirty six, five into one twenty one, जो भी आंसर है बस इसका समेशन करो, कितना आता है 1350। ठीक। अब हमें सिर्फ फॉर्मूला में रखना है, ये फॉर्मूला में, सॉरी हम अभी ये फॉर्मूला यूज़ कर रहे हैं ना, ये ये वन बाई एन है, मतलब one by twenty five into इसका आंसर कितना आया वन थ्री फाइव जीरो आया, raise to one by two, बस ये हो गया आंसर इसका सॉल्यूशन। ओके, तो देखो यहाँ पे यही है, मैंने जो बताया वही है, ये देखो है सिग्मा क्या है one by N, one by N मतलब ये डिवाइड बाई ट्वेंटी फाइव किया, ये हमने ऑलरेडी फाइंड किया टेबल पे, तो one three five zero raise to one by two square root, ये मत भूलना। तो ये आंसर कितना आएगा हमारा, ये आएगा। ओके, चलो अब यहाँ पे क्या लिखा है देखो, find standard deviation for the following distribution. तो स्टैंडर्ड डेविएशन हमने फाइंड कर लिया, और क्या बोला है ऑल्सो फाइंड, ये क्या है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, ये है ना कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, तो वो क्या होगा, ये है जो भी फाइंड किया डिवाइड बाय क्या करना है एक्स बार इंटू क्या करना है हंड्रेड। तो एक्स बार हमारा फोर्टीन आया था और ये किस आंसर कितना आया सेवन पॉइंट समथिंग आया ना। तो बस ये फॉर्मूला है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएंस सी वी, ये स्टैंडर्ड डेविएशन, ये जो आंसर है वो डिवाइड बाय ये x bar mean into hundred, तो वो कितना आता है fifty two point forty eight. So ये इजी था। अब हमने, मैंने बोला आपको ये फॉर्मूला आपने यूज़ किया अभी, या तो ये दो में से कोई याद रखो। इसमें है ना आपको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा चीज़ें फाइंड करनी पड़ेगी, इसका स्क्वायर करो देन मल्टीप्लाई करो, उससे बेटर है कि ये करो, ये फाइंड करो, ये फाइंड करो और थ्री कॉलम में आपका आंसर आ जाएगा, राइट। तो ये करो या ये करो, दो में से कोई भी करो, इसमें जाने की ज़रूरत है नहीं अभी। अब ये जो फॉर्मूला दी है ना वो किसके लिए है, स्टेप डेविएशन मेथड के लिए है। ओके, सो यहाँ पे स्टेप डेविएशन में हम क्या करेंगे, एक मीन को एज्यूम कर लेंगे, उसको नाम बोलेंगे ए।
और डेविएशन फाइंड करेंगे, स्टेप डेविएशन डी आई क्या होगा, X I minus A, step है तो डिवाइड बाई क्या करना पड़ेगा हमें, एच, और फॉर्मूला में यहाँ पे मल्टीप्लाई क्या करना पड़ेगा, एच को। ओके, एक बात याद रखना, ये one by N summation of F I D I square है और यहाँ पे ये पूरी जो टर्म है उनका स्क्वायर है, राइट, मतलब ये मीन हमारा उसका स्क्वायर। सो ये फॉर्मूला के बेस पे हम एग्जांपल देखे हैं अभी, और उसमें हम देते हैं, देखो ये कौन से टाइप का है ये डेटा, आपको पता होना चाहिए अभी। Find standard deviation for the distribution giving 300 cars according to their selling days. तो ये कार का जो सेलिंग है डे वाइज वो लिखा है कि भाई जीरो टू थर्टी डेज में कितनी कार अभी सेल हुई, nine, thirty to sixty days में सेवनटीन। तो डेटा दिया है। तो देखो अभी ये पता चल जा रहा है टेबल है तो कौन से टाइप का है, ग्रुप टाइप का है, लेकिन ग्रुप में भी कौन सा है, डिस्क्रीट है या कंटिन्यूस है। तो देखो ये क्लास दिया है ना, zero to thirty, thirty to sixty, तो इसको बोला जाता है continuous frequency distribution. Okay, so जो क्लास दिया है उसको पहले वर्टिकली लिख दो, लिखा है यहाँ पे क्लास, ओके, उसको नोटेशन में लिखना है। यहाँ पे नंबर ऑफ कार क्या बताता है, फ्रीक्वेंसी, तो उसकी जगह पे क्या लिखो, एफ आई। सो फ्रीक्वेंसी क्या हो गई हमारी, ये सेम लिख दी। अब यहाँ पे फ्रीक्वेंसी का टोटल की ज़रूरत पड़ेगी सम की, तो इस सारी फ्रीक्वेंसी का क्या कर दो, टोटल कर दो, तो वो हमारा क्या आएगा 300, वो हमारा क्या हो जाएगा कैपिटल एन। तो एक चीज़ मिल गई। अब देखो ये क्लास पे से हमें एक्स आई की ज़रूरत पड़ेगी, ये एक्स आई दिया है नहीं दिया है, क्या दिया है, क्लास दिया है हमें। तो कैसे एक्स आई फाइंड करेंगे, उसका mid point zero to thirty का बीच वाला पॉइंट क्या आएगा, सेंट्रल पॉइंट फिफ्टीन, उसका एवरेज निकाल लो, thirty plus zero divide by two, क्या आंसर था फिफ्टीन। थर्टी और सिक्सटी के बीच में क्या आएगा फोर्टी फाइव। तो सभी का जो है ना मिड पॉइंट, मिड वैल्यू, वो हमारा क्या हो जाएगा एक्स आई। ओके, अब क्या करेंगे हम, कोई एक मीन जो है वो एज्यूम कर देंगे। मीन कौन सा लेते हैं हम यहाँ पे, कोई भी एक एज्यूम कर लेते हैं, let the assume mean one zero five. कैसे किया, अभी यहाँ पे स्टार्ट किया है, कहाँ से किया, जीरो से, और हाईएस्ट क्या है टू वन जीरो। तो जीरो और टू वन जीरो के बीच में कोई एक वैल्यू ले लो, आप हंड्रेड ले लो, वन जीरो फाइव ले लो, वन वन जीरो ले लो, कोई भी ले लो, गेटिंग। तो यहाँ पे कौन सी ली है, एज्यूम कर दिया मीन के कोई मिड वैल्यू क्या है हमारी वन जीरो फाइव है। अब हमें स्टेप डेविएशन मेथड यूज़ करनी है, तो फॉर्मूला कौन सी होगी, ये वाली, ये वाली, राइट। सो हमें क्या क्या चाहिए एक्चुअली मेन यहाँ पे, वो हमें फाइंड करना है। एक तो डी आई चाहिए मेन, सो पहले डी आई फाइंड कर देते हैं। डी आई इक्वल टू क्या है, X I minus A divide by H. अब ये एच क्या है, इंटरवल, राइट। मतलब ये जो रेंज है ना जीरो टू थर्टी, उसके बीच की विड्थ कितनी है वो है, तो कितनी होगी, थर्टी होगी। तो कैसे फाइंड करेंगे एक्स आई मीन्स, पहला क्या है एक्स आई, ये fifteen, so fifteen minus one zero five divide by क्या कर देना है थर्टी, तो हमें डी आई मिलेगा। ओके, सो क्या आता है fifteen minus one zero five कितना आता है, नाइन्टी आता है, माइनस नाइन्टी बाई थ्री तो क्या आएगा, सॉरी थर्टी कितना आएगा, माइनस थ्री आंसर आ जाएगा ये। अब कैल्सीमान एक फॉर्मूला लिख देना, बाद में क्या चेंज करना रहेगा हमें, ओनली फिफ्टीन, तो बस वो चेंज करते जाओ फिफ्टीन, बाद में क्या आएगा फोर्टी फाइव रखो, सेवेंटी फाइव रखो, वन जीरो, बस ये चेंज करते जाओ आपका आंसर आता जाएगा। तो थोड़ा स्पीडी आपको मिलेगा राइट आंसर सभी का। तो इसी हिसाब से आपको क्या फाइंड कर देना है डी आई। अब डी आई फाइंड कर लिया, फॉर्मूला में क्या चाहिए वो देखो मेन तो एक तो एफ आई डी आई चाहिए और उसका क्या चाहिए समेसन, दूसरा क्या चाहिए डी आई स्क्वायर और उसका समेसन एफ आई के साथ, राइट। तो हम क्या करेंगे, जैसे भी आप करो कौन सा पहला फाइंड करना है, डी आई मिल गया तो ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन फाइंड कर दो एफ आई डी आई, तो क्या आएगा नाइन इंटू माइनस थ्री क्या आएगा minus twenty seven, seventeen into minus two minus thirty four, तो ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन फाइंड करो। दूसरा क्या चाहिए F I D I square, तो डी आई का स्क्वायर करो देन फ्रीक्वेंसी के साथ मल्टीप्लाई करो, तो माइनस थ्री स्क्वायर क्या आएगा नाइन, नाइन इंटू नाइन क्या हो जाएगा eighty one, minus two square क्या आएगा फोर, सेवन इंटू फोर क्या हो जाएगा सिक्सटी एट। बस ये जो फॉर्मूला में हमें चाहिए ना टर्म वो कर दो। अब देखो फॉर्मूला में हमें क्या चाहिए, मेन किसका समेसन चाहिए, तो ये एफ आई डी आई का समेसन चाहिए, देखो ये, और दूसरा F I D I square का समेसन चाहिए, बस ये समेसन कर दो। तो देखो ये एफ आई डी आई का समेसन हो गया और ये F I D I square का समेसन हो गया, राइट। चलिए स्टेप डेविएशन मेथड भी इजी ही है। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे, सब कुछ मिल गया। अब ये फॉर्मूला है, सिग्मा मतलब क्या है हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है, राइट। सो स्टैंडर्ड डेविएशन का इक्वेशन क्या लिखा है, देखो यहाँ पे एच मल्टीप्लाई यहाँ पे लिखा है, आप यहाँ पे लिखो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, राइट। सो यहाँ पे याद रखना एच इंटू क्या है one by N summation of F I D I square minus one by N summation of F I D Y का होल स्क्वायर आएगा यहाँ पे, ओके। इनकी जगह पे होल स्क्वायर याद रखो इस तरह से, ये स्क्वायर को क्या कर लो, याद रखना है तो ये टर्म याद रखो। बाद में क्या करो, ये स्क्वायर को निकालो यहाँ से, और इनका होल स्क्वायर कर दो बस, तो ये टर्म आ जाएगी। ओके, और ये मत भूलना वन बाई टू। आपको लगता है कि हम भूल जाते हैं ये, तो उसको ये स्क्वायर रूट में डाल दो, राइट। चलो अब यहाँ पे वैल्यू एंटर करते हैं। ये एच मतलब क्लास की विथ मैंने जो बताया वो थर्टी माइनस जीरो करो तो कितना आंसर आता है, थर्टी। तो सभी क्लास का जो इंटरवल है ना विथ, वो क्या होगी, सेम ही होगी। तो थर्टी एच इक्वल टू क्या है ये, थर्टी। अब ये कैपिटल एन की वैल्यू हमें पता है कितनी है, थ्री हंड्रेड ये। ओके, फ्रीक्वेंसी का जो समेशन है वो, वो रख दो। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, सॉरी यहाँ पे थ्री हंड्रेड और यहाँ पे थ्री हंड्रेड दोनों जगह पे रख दिया। अब ये F I D I square का समेशन ये, ये मैंने सर्कल किया, उसका आंसर क्या आएगा सिक्स सिक्स फाइव, तो वो यहाँ पे रखा है। और ये N divide by three hundred minus ये एन का डिवाइड बाई थ्री हंड्रेड तो लिखा है, और ये एफ आई डी आई का समेशन कितना है वन थर्टी सेवन, तो वन थर्टी सेवन ये क्या हो गया whole square raise to one by two. बस उसका आंसर लाओ। अभी इनका जो भी आंसर है माइनस, अभी ये डिवाइड करो उसका स्क्वायर करो, ये माइनस ये करो, जो भी आंसर आया उसका क्या करो स्क्वायर रूट करो, जो भी आंसर आया उसका क्या करो मल्टीप्लाई थर्टी। सो ये कैलकुलेटर में बहुत ईजी हो जाएगा। आप एटलीस्ट ये जो स्टेटिस्टिक वाला पोर्शन है प्रोबेबिलिटी, ये पूरा जो ये सब्जेक्ट है उसमें कैलकुलेटर का यूज़ बहुत ज़्यादा करना होगा आपको। तो कैलकुलेटर का यूज़ कैसे स्पीड से आप कर सकते हो, वो भी विदाउट एनी एरर, क्योंकि आप स्पीड से करने जाओगे, कौन सा बटन प्रेस करोगे, कौन सा प्रेस हो जाएगा पता भी नहीं चलेगा एग्जाम में, राइट। और एक जगह पे आपने मिस्टेक कर देना तो पूरा एग्जाम्पल आपका रॉन्ग हो जाएगा। है इजी, आपको सिर्फ फॉर्मूला याद रखनी है, कौन से टाइप का है, क्या फाइंड करना है, बस वो किस तरह से करना है ना वो इजी है एक्चुअली। ओके, तो यहाँ पे हमने डिस्पर्सन की सारी मेथड हमने डिस्कस कर दी अभी। आ, आज हमने ग्रुप डेटा में डिस्क्रीट एंड इस कंटिन्यूस टाइप का डेटा भी हमने लिया, राइट। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या देखेंगे, जो और दो तीन टाइप के क्वेश्चन आए हैं उसमें मिक्स आया है कि भाई ये मोड फाइंड करो, वहाँ से ये फाइंड करो, ये फाइंड करो, तो वो टाइप के जो है एग्जाम्पल वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ओके, सो ये बात हुई डिस्पर्सन की। चार मेथड आपको रखनी है याद, range, quartile deviation, mean deviation and standard deviation. So उसमें ये जो स्टैंडर्ड डेविएशन है सिग्मा, ये इंपॉर्टेंट है, और उसको स्क्वायर करोगे तो क्या मिलेगा आपको, वेरिएंस। गेटिंग? सो ये आपको याद रखना अच्छी तरह से, स्टैंडर्ड डेविएशन बहुत इंपॉर्टेंट है।